हेलो दोस्तों आपके स्वागत एफिंटोक्स पर इस वीडियो में हम बात करने वाले है आईपीओ से रेलेटेड कुछ जरूरी सवालों के बारे में जो कि सभी इंवेस्टर्स को पता होने चाहिए जयसे कि आईपीओ होता क्या है आईपीओ में शेर कैसे अलॉर्ट किये जाते है So let's begin, सबसे पहले बात करते हैं, IPO होता क्या है? एक IPO यानि Initial Public Offering, जब कोई कमपनी परदली बार जनता को शेर जारी करती है, तब होता है जब एक private company सारवेजनी होने का फैसला करती है दूसरी सुब्द में कहने तो एक company जो तब तक निजी स्वामित में यानि प्राविटली ओनर्शिप की उद्धी थी, IPO निकलने के बाद पब्लिक लिए ट्रेड करने वारी company बन जाती है IPO से पहले एक company के पास बहुत से कम shareholder होते हैं, इसमें founders, angel investors और venture capitalists सामिल हैं लेकिन एक IPO के दौरान company आपने shares जन्ता के लिए बेचने के लिए फुलती है, एक investor के रूप में आप सीधे company से share खरीज सकते हैं और shareholder बन सकते हैं Shareholders बनने से पहले ये समझ दर लेते हैं कि company IPO shares allocate कैसे करती हैं, जब IPO की बात आती है तो अलग-अलग investors category होती हैं qualified institutional buyers, non-institutional investors, retail individual investors में सभी categories के लिए shares का allocation अलग-अलग प्रकाई हैं इनमें से आप retail individual investors की category में आते हो, एक वेक्तिकत निविशक यानि individual investor के रूप में आपको 10,000 से लेकर 15,000 रुपे के चुटे लोट में निविश करने की अनुमती होती हैं आप एक IPO में अधिकतम 2,000,000 रुपे के लिए अपलाई कर सकते हैं retail category में शेरों की फुल मांग को प्राप्त आविदनों के संग्या से आंका जाता हैं यह मतलब total shares demand को जितने application विचिव में उस पर जज़ किया जाता है जब share demand allotment यानि जितने shares announced किये हैं उससे ज्यादा होती है तो और जे oversubscribe कहते हैं कई बार किसी IP को 5 गुना oversubscribe किया जा सकता है इसका मतलब यह है कि share के demand supply से 5 गुना ज्यादा है ऐसे medical category के share lottery के base पर investors को offer किये जाता है यह सभी प्रोसेस computerized process से होता है जो निवेशिकों को share and punish books allocation एंशर करती है तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बसे उतना है यह वीडियो आपको कैसा लगा और आपको कोई भी doubt हो तो मुमें comment section में बताए मेलते अगले वीडियो में thank you